नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे हैं। दोस्तों, एग्जाम की तारीख बहुत नज़दीक आ गई है, सिर्फ हमारे पास 7 ही दिन शेष हैं दोस्तों। 6, 7 और 8 नवंबर को Rajasthan Police का एग्जाम दोस्तों होने वाला है। जैसे जैसे एग्जाम की तारीख नज़दीक आती जा रही है, बच्चों के अंदर थोड़ा डर पैदा होता जा रहा है। एग्जाम का प्रेशर दोस्तों धीरे धीरे बढ़ने लग जाता है। ये स्वाभाविक सी बात है दोस्तों, ऐसा सभी के साथ होता है। आप कितना भी क्यों ना पढ़ लें, आपने 1, 2, 3 जितने भी बुक्स आपने रीड कर ली, आपने सारा चीज़ें पढ़ ली है, फिर भी कहीं ना कहीं एक डर दोस्तों बना रहेगा कि कोई चीज़ हमसे छूट ना जाए, कोई चीज़ हमसे रह ना जाए। अगर रह गई और वो एग्जाम में आ गई तो हम क्या करेंगे। ये सभी के साथ होता है, ये सिर्फ आपकी ही बात नहीं दोस्तों। क्या इसका कोई बेनिफिट होगा? मुझे जहां तक लगता है इस घबराहट का, इस प्रेशर का जो अपने ऊपर हम बना लेते हैं एग्जाम का, इसका कहीं कोई फायदा दोस्तों नहीं होगा। इस चिंता के अंदर नुकसान जरूर हम दोस्तों कर लेंगे। यहाँ पर कोई चीज़ अगर हमें आती होगी, बहुत अच्छे से हमने रीड भी की होगी, तो उसमें कहीं ना कहीं मिक्स चीज़ें दोस्तों हो जाएंगी, हम भूल जाएंगे इस चिंता के चक्कर में। बहुत बार ऐसा दोस्तों हमारे साथ होता है कि जैसे एग्जाम नज़दीक आता है तो हमें क्या होता है, हमारे ऊपर प्रेशर तो ऑलरेडी बना ही होता है एग्जाम का, जिसके चलते कहीं ना कहीं छोटी सी छोटी और बड़ी सी बड़ी गलती हम दोस्तों कर लेते हैं। मैंने बहुत बार आपको सचेत भी किया है कि ऐसी गलतियां न करें। आज फिर कर रहा हूं आपके सामने, फिर आपको याद दिला रहा हूं कि इन 7 दिनों के अंदर आपको क्या करना चाहिए और इन 7 दिनों में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट गलतियां हैं वो जो आप करते हो, करते नहीं हो लेकिन हो जाती है दोस्तों। एग्जाम का प्रेशर है, जल्दबाजी में कैसे भी हो गलतियां होती है, सभी से होती है, तो ये न करें, इनका विशेष दोस्तों आपको ध्यान रखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो देखते हो पर लाइक नहीं करते। दोस्तों छोटी छोटी चीज़ें निकाल कर लेके आते हैं, जो एग्जाम में गलतियां होती है, एग्जाम में जिनसे फ़ायदा होता है वो आपके साथ शेयर करते हैं, आपको कितना उसका बेनिफिट होगा आप इस बात को समझ सकते हैं। फिर भी दोस्तों आप लाइक नहीं करते हैं, वीडियोज़ को शेयर नहीं करते हैं। दोस्तों मैं आज का एक टारगेट रखूंगा कि इस वीडियो के ऊपर कम से कम 24 घंटे के अंदर अंदर दोस्तों 1000 लाइक होने चाहिए। मैंने आज तक नहीं बोला, लगातार आपके साथ जुड़ा था, लेकिन आज बोल रहा हूं, क्या ये टारगेट आप पूरा करोगे? 1000 लाइक दोस्तों इस पे होने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करना है और सब्सक्राइब कर लेना जिन्होंने नहीं किया है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। जो 5 गलतियां मैं आपको गिनाने वाला हूं, जो कहीं ना कहीं आपके सिलेक्शन में रोड़ा ना बन जाए दोस्तों, ये इसीलिए वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। सबसे बड़ी गलती दोस्तों ये है कि इस समय बहुत से बंदे ऐसे हैं जो कि फ्रेशर हैं, फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे Rajasthan Police का, उन्हें नहीं पता होता एक्चुअल में क्या कितना पढ़ना होता है, कौन सी बुक खरीदनी है, किस तरह से पढ़ाई करनी है। जो पुराने बच्चे हैं जिन्होंने कई एग्जाम दे लिए हैं Rajasthan Police के, उन्हें बहुत ज्ञान है इस चीज़ का, वो गलतियां नहीं करेंगे ये। लेकिन उनसे भी दोस्तों कहीं ना कहीं हो जाती है।
इस समय आपके पास 7 दिन है दोस्तों, आप किसी भी तरीके की कोई गाइड, कोई बुक न खरीदें। आपको कोई भी ये कहे कि ये गाइड पढ़ लो, 7 दिनों में आपका सिलेक्शन हो जाएगा, भैया सिलेक्शन मुझे नहीं करवाना, सिलेक्शन मैं मेहनत करूंगा, मैं बहुत अच्छे से मेहनत करूंगा तो मेरा सिलेक्शन तो आराम से हो जाएगा। इस समय 7 दिन में दोस्तों पहली काम यही करना है आपको कि आपको कोई बुक नहीं खरीदनी है। जो चीज़ आपके पास है उसे ही हमें दोस्तों यूज करना है। दूसरी जो गलती हमसे होती है कि कई बार क्या होता है, जैसे एग्जाम नज़दीक आता है तो कई चीज़ों के हम नोट्स बनाने बैठ जाते हैं कि ये इंपॉर्टेंट है, किसी दोस्त ने हमसे कंसल्ट कर दिया, उसने ये फ़ोन पे बोल दिया कि इस टॉपिक के तू नोट्स बना ले, यहाँ से प्रश्न बनेगा ही बनेगा। तो हम क्या करते हैं, भूल ना जाए इस चक्कर में नोट्स बनाने लग जाते हैं। और वो नोट्स इसलिए बनाते हैं पेज पे कि जब एग्जाम देने हम जाएँ तो वो पॉकेट के अंदर पेज को डाल के लेके जाएँ और रास्ते में पढ़ लें। टाइम होगा वेस्ट, सरासर टाइम वेस्ट होने वाला, ऐसा नहीं आपको करना है। तीसरी जो गलती हम कर भी रहे हैं इस वक्त कि आपने कोई ऑनलाइन कोर्स दोस्तों खरीदना है वो मत खरीदें। चल रहा है, खरीदा हुआ है दोस्तों, अब उनके ऊपर टाइम वेस्ट करने से कोई फायदा नहीं है। सेल्फ स्टडी दोस्तों आपको करनी है। कोई भी कोर्स ना खरीदें, चाहे कितने भी इफेक्टिव क्यों ना हो, चाहे सारा पेपर उसी में से आ जाए, कोई गारंटी नहीं है दोस्तों इस समय, क्योंकि समय नज़दीक है। इस समय जो कारगर होगी रणनीति वो होगी सेल्फ स्टडी। तो आप टाइम वेस्ट न करें। हमें अजमेर के चौहान पढ़ने होते हैं तो अगर ऑनलाइन अगर हम क्लास देखें तो काफ़ी घंटों की दोस्तों क्लास होती है, लेकिन वही क्लास अगर हम सेल्फ स्टडी के दौरान करते हैं तो 1 घंटे में सारे कंसेप्ट दोस्तों क्लियर कर सकते हैं। तो ऑनलाइन क्लास का दोस्तों टाइम नहीं है, क्योंकि टाइम बहुत कम है, जिसके चलते हमें टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है। सेल्फ स्टडी पे ही हमें फोकस करना है। एक और गलती जो हम करते हैं अक्सर इन्हीं दिनों के बीच में, बहुत से हमारे शुभचिंतक होते हैं, सिर्फ भ्रमित करने का काम करेंगे। आप उनसे न तो किसी तरीके का कोई मटेरियल लें इस वक्त, न कोई पेपर लें। आपको ये भी बोला जाएगा कि पेपर आ गया है, पेपर आउट हो गया है, मेरे पास पेपर आ गए हैं, मेरे पास 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गए हैं, मेरे पास पुलिस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए हैं, मैंने इतने में ख़रीदे हैं, आप ले रहे हो क्या? ये बातें अगर आपसे बोले तो आपको इस समय उनसे कुछ भी दोस्तों नहीं लेना है। पेपर किसी के पास नहीं आता है, अगर आएगा तो आपको दोस्तों नहीं मिलेगा, ये तय है। तो आप इस चक्कर में ना पड़ें, किसी भी साथी से, किसी भी शुभचिंतक से कोई पेपर नहीं लेना है कि बोलो कि एग्जाम में आएगा तो आप अपने पास रखो, आप अपना सिलेक्शन करवा लो, हमें हमारी मेहनत के ऊपर पूरा विश्वास है। लास्ट और फाइनल जो गलती हम करते हैं, बहुत बंदे मिलेंगे हमें जो राय देंगे, ज्ञान बांटने की कोशिश करेंगे कि ये कर लो सिलेक्शन हो जाएगा, वो कर लो सिलेक्शन हो जाएगा। सिर्फ और सिर्फ बकवास करना, सिर्फ आपको भ्रमित करेंगे और उनको लेना देना कुछ भी नहीं है। न वो किसी पुलिस का एग्जाम दे रहे हैं, न वो किसी और एग्जाम किसी का दे रहे हैं, उन्हें कुछ अता पता नहीं है, फिर भी वो राय देंगे, राय देने में वो एक्सपर्ट हैं, जिसके चलते कहीं ना कहीं आपकी तैयारी के अंदर दोस्तों दिक्कत आ सकती है। आपने तैयारी की है वो दोस्तों आपको कम नज़र आएगी, क्योंकि वो कुछ इस तरह से आपको चीज़ें बताएंगे। तो ऐसा कुछ नहीं करना है। इन 7 दिनों में सिलेक्शन लेना है तो सबसे पहले खुद पर विश्वास करना होगा दोस्तों। जो बात मैंने बताई है ज़रूर इसे समझना और सोचना कि मैंने क्या कहा, क्या वाकई में ऐसा होता है। दोस्तों रियल लाइफ में ज़रूर होता है, तो आप इन चक्करों में न पड़ें। सिर्फ इस समय करना क्या होगा, आपके पास जो भी नोट्स आपने बनाए हैं, जैसे भी बनाए हैं, अंडरलाइन करके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगाकर, कैसे भी आपने नोट्स जो बनाए हैं वही इस वक्त दोस्तों आपको पढ़ने हैं। आपको इस समय थ्योरी नहीं पढ़नी है, ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो थ्योरी को इस हिसाब से पढ़ें कि आपका समय भी बच जाए और इम्पोर्टेंट चीज़ें आप रीड भी कर लें। अगर मैं रीजनिंग की बात करूँ दोस्तों, रीजनिंग में क्या होता है कि हमें क्या करना है, गहराई से अध्ययन इस वक्त नहीं करना है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करना होगा। बस किसी एक टॉपिक को लेकर दोस्तों मत बैठ जाना कि मैं तो इसके 50 क्वेश्चन करूंगा तो करूंगा ही, ऐसा करोगे तो टाइम वेस्ट हो जाएगा, पूरी चीज़ें आपसे नहीं पढ़ी जाएगी। एक बात और दोस्तों, इस समय अगर आपसे कोई टॉपिक छूट जाता है, आपसे नहीं पढ़ा जाता वो एग्ज़ाम देने तक, तो दोस्तों चिंता ना करें, कोई दिक्कत नहीं, एक क्वेश्चन आ जाएगा उससे तो क्या फ़र्क पड़ जाएगा, चिंता ना करें। अगर रह भी जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा एग्जाम के अंदर, ऐसा सभी के साथ दोस्तों होता है। एक महत्वपूर्ण बात दोस्तों, मैंने काफ़ी बार पीछे भी आपको मैंने बताई थे कि आपको इम्पोर्टेंट चीज़ें क्या पढ़नी चाहिए, कैसे पढ़नी चाहिए, मैंने बताई हुई है। फिर अब फिर बता रहा हूँ, आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना दोस्तों, लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। अभी घंटे से 2 घंटे के अंदर मैंने कुछ टॉपिक लिख भी रखे हैं और कुछ लिखने बाकी हैं। अभी मैं आपको कुछ वहाँ टॉपिक सजेस्ट करूँगा सब्जेक्ट वाइज, वो टॉपिक्स इन 7 दिनों में पढ़ने सारे टॉपिक्स हैं, बस वो टॉपिक्स में जो बता रहा हूँ उनका थोड़ा सा ध्यान करके थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ लेना, क्योंकि वो टॉपिक्स में डिस्कस पीछे मैंने काफ़ी किए थे, फिर एक बार फिर कर रहा हूँ क्योंकि ये वीडियोज़ बहुत सारे नए बच्चे भी देखेंगे तो उनको भी एक बार फिर हेल्प हो जाए हमारी तरफ से, तो काफ़ी फ़ायदा दोस्तों एग्जाम में हो जाएगा। एक बार ऐसा होता है कि लास्ट टाइम में हम ऐसे टॉपिक पढ़ के चले जाते हैं जो कि इंपॉर्टेंट नहीं होते, वहाँ से क्वेश्चन बनेंगे ही नहीं बनेंगे, कोई चांस नहीं है। लेकिन कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जहाँ से क्वेश्चन बनने के बहुत चांस हो जाते हैं, उनको लास्ट में हम रिवाइज नहीं करते हैं। बस मैं वही बात समझाने की आपको कोशिश कर रहा हूँ। एक बार उन टॉपिक्स को रीड कर लीजिएगा इस 7 दिनों के अंदर आपका काम दोस्तों बन जाना है। साथ साथ में यहाँ पर एक सब्जेक्ट है करंट अफेयर। इन 7 दिनों में करंट अफेयर को आपको ज़्यादा समय देना होगा। समय कम है तो करंट अफेयर ज़्यादा पढ़ें क्योंकि क्वेश्चंस आएंगे। मैंने काफ़ी ज़्यादा मटेरियल प्रोवाइड करवा रखा है टेलीग्राम पे पिछले 6 महीनों का करंट अफेयर।
कल परसों भी मैंने एक PDF डाली थी करंट अफेयर की इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, वो भी आप देख सकते हैं, या आपके पास जो भी मटेरियल है करंट अफेयर का वो दोस्तों आप पढ़ सकते हैं। तो करंट अफेयर को 1 घंटा डेली 7 दिन 7 घंटे होते हैं। 7 घंटे के अंदर दोस्तों डेली 1 घंटा पढ़कर आप करंट अफेयर को बहुत कुछ अच्छा कर सकते हैं। दोस्तों आप चिंता कतई ना करें, कोई आपका साथ दे या ना दे, लेकिन मैं sknayak आपके साथ हूं जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता। मैं तो एक बात कहूंगा दोस्तों कि आप मेहनत करें, परिणाम की चिंता ना करें। वो कहते हैं कि मेहनत की खूब की लेकिन सफलता नहीं मिली, वो अलग बात है, लेकिन अनुभव जरूर दोस्तों आपको मिलेगा। सफलता बहुत बार पहले ही चांस में मिल जाती है, कई बार दूसरे तीसरे चांस में मिलती है, तो दोस्तों वो तो एक अलग बात हो गई है, लेकिन मेहनत करना हमारी जिम्मेदारी है। अगर हम मेहनत नहीं करते और परिणाम की चिंता करते हैं तो दोस्तों फिर हम क्या कह सकते हैं। आप मन लगाकर भगवान के ऊपर विश्वास रखें और अपने ऊपर विश्वास रखें और उन सपनों को याद करें जो आपने दिखाए हैं अपने परिवार में सभी को। उन सपनों को याद रख के तैयारी करोगे तो दोस्तों सिलेक्शन लेने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। इतना बड़ा एग्जाम नहीं है Rajasthan Police का कि आप क्रैक नहीं कर सकते। ये सोचें कि मैं इस एग्जाम को क्रैक करूंगा और कर सकता हूं, इतनी काबिलियत मेरे अंदर है। अगर ये सोच के तैयारी करोगे, दावे के साथ कह सकता हूं कि आप सिलेक्शन जरूर लोगे, ये मेरी पूरी गारंटी है। इसी के साथ दोस्तों जल्द मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।